Welcome friends, TLD classes में आपका फिर से स्वागत है। आज हम mppsc जो फर्स्ट पेपर होता है उसके यूनिट नंबर टेन लेके आए हैं आपके साथ, है ना। ये यूनिट नंबर टेन जो आयोग से रिलेटेड है, जिसमें mppsc साथ ही कुछ अदर एग्ज़ाम्स में जो आयोग से क्वेश्चन आते हैं इसमें हम कवर कर लेंगे। साथ ही इनमें अपन डिस्क्रिप्शन से पढ़ेंगे, पूरे के पूरे आयोगों को कंप्लीट करेंगे। लगभग इसमें सोलह चैप्टर हैं, यानी सोलह आयोग हैं। एक चैप्टर में अपन एक आयोग को कंप्लीट करेंगे, ठीक। चलिए, तो चैनल को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लें, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी जोड़ें, ठीक। चलिए, ये अपना लेक्चर नंबर फर्स्ट है और ये कौन सा है? भारत निर्वाचन आयोग, ठीक है, election commission of India, ठीक है। ये हमारे चैनल का लोगो है, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए देखते हैं, पहले अपन सबसे पहले इसका जो यूनिट नंबर टेन में जो mppsc ने syllabus दिया उसको देख लें, कितने आयोग दिए हैं पहले उन्हें देख लें, फिर उसके बाद अपन इसका डिस्क्रिप्शन से पढ़ेंगे, ठीक। चलिए, तो इसमें क्या है, राष्ट्रीय एवं प्रादेशिक संवैधानिक और या सांविधिक संस्थाएँ, ठीक। ये एक प्रकार की क्या है, संस्थाएँ हैं, ठीक। तो इनमें कितने टोटल लगभग अपनी पंद्रह हैं, ठीक। तो इसमें कौन सी है, भारत निर्वाचन आयोग, राज्य निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, नियंत्रण एवं महालेख परीक्षा, नीति आयोग, ठीक, मानवाधिकार आयोग, महिला आयोग, बाल संरक्षण आयोग, पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय हरित अधिकरण, सतर्कता आयोग, अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग, खाद्य संरक्षण आयोग इत्यादि, मतलब और भी कई सारे आयोग हैं ना, ठीक है। अब इनमें अपन क्या है कि इसमें ये अपने कौन से नेशनल लेवल के हो गए, साथ ही अब अगर अपने राज्य लेवल के पढ़ना है तो उनमें अपना राज्य लेवल का भी आ जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट करते हैं, इसको देखते हैं। चलिए, ये अप स्टार्टिंग में अपने क्या पढ़ा था, ये संस्थाएँ हैं, ठीक। तो उसी संस्था की थोड़ी विशेषताएँ क्या क्या होती हैं और उसके बारे में देख लें अपन। संस्थाएँ क्या हैं, विशेष हितों की पूर्ति के लिए बनाए गए संस्थाओं को समिति कहते हैं। किसके लिए? विशेष हितों के लिए, ठीक। विशेष उद्देश्य हितों को प्राप्त करने के लिए जो साधन, तौर तरीके, विधियां या प्रणालियां आदि को उपयोग में लाई जाती हैं उसे संस्था कहा जाता है, ठीक। समिति और संस्था में समझ में आ गया, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। संस्थाएं तीन प्रकार की होती हैं, जो अपने यूनिट टेन में संस्थाएं बताई गई हैं उन्हें अपने जो क्लासिफिकेशन किया यानी विभाजन किया है उसका, वो तीन प्रकार से विभाजन कर सकते हैं। ठीक, कौन कौन सी संस्थाएं, तो देखें संवैधानिक संस्थाएं, जो संवैधानिक संस्थाएं हैं वो क्या है, जो जिनका डिस्क्रिप्शन संविधान में, सांविधिक संस्थाएं, ठीक, कार्यकारी निकाय या संस्थाएं एक। इनमें अपन देखें तो क्या है, देखिए संवैधानिक संस्थाएं हैं वो आठ हैं, सांविधिक संस्थाएं हैं वो सात हैं, कार्यकारी निकाय या संस्था है वो एक ही है। ठीक, चलिए अब इनके बारे में थोड़ा देखेंगे क्योंकि ये क्या है, इनका मोटो क्या है और किस बेसिस पे अपन लोगों ने इनका क्लासिफिकेशन किया है। ठीक, चलिए तो यहाँ देख लें संवैधानिक संस्थाएं क्या हैं, तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ें। देखिए ऐसी संस्थाएं जिनका वर्णन संविधान में किया गया है, तो क्या ना कहना चाह रहे हैं, जो अपना संविधान बना है, संविधान में जिन संस्थाओं का वर्णन है वो कौन सी संस्था है, संवैधानिक संस्था हैं। ठीक, जैसे कौन कौन सी संस्थाएं, नियंत्रण एवं महालेख, ठीक, आयोग है ना, नियंत्रण एवं महालेख आयोग, ठीक, सी ए जी होगा, कैग हो गया है ना, इसका जो आर्टिकल है वन वन फोर एट है, UPSC हो गया या इलेक्शन कमीशन हो गया। ठीक, ये कौन सी हैं, संवैधानिक संस्थाएं, ठीक है, जो डायरेक्ट संविधान से लिए गए हैं। ठीक है, और ये कौन सी नंबर टू में कौन सी हैं, सांविधिक संस्थाएं, इनके बारे में पढ़ें। ऐसी संस्थाएं जिनका वन जिनका निर्माण संसद या राज्य विधायिका के अधिनियमों से होता है, वह सांविधिक निकाय कहलाती हैं। ठीक, इसमें क्या बोल रहा है वो कि जिनका निर्माण हमारे संसद में जो अपने सांसद बैठे हैं या राज्यसभा में जो बैठे हैं, इन लोगों के द्वारा एक अधिनियम बनाया जाएगा, है ना, प्रस्ताव लाया जाएगा और उसके ऊपर कानून वो एक प्रकार की संस्थाएं बना देंगे या कमेटी टाइप की बना देंगे, फिर उससे अपन जो भी कार्य करना है उसके लिए प्रोत्साहन करते हैं। ठीक, जैसे कौन से हो गए, सीबीआई हो गया, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन आज, ठीक, लोकपाल हो गया, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन हो गया, है ना। ये ऐसी संस्थाएं क्या हैं जो एक्ट के थ्रू बनाई गई हैं, किसने बनाई हैं, संसद या राज्य विधानसभाओं ने, विधायिकाओं ने। ठीक, चलिए हो गया, दो हो गए, संवैधानिक हो गई, सांविधिक हो गई। अब कार्यकारी निकाय कौन सी हैं, कार्यकारी निकाय देखें, वह निकाय ये गलत टाइप हो गया। वह निकाय जो सरकार के कार्यकारी आदेश से निर्मित होती है। ठीक, ये कौन सी निकाय हैं? जो सरकार के कार्यकारी, जो सरकार के कार्यकारी आदेशों के द्वारा तैयार हो जाती हैं और ये मतलब क्षणिक होती हैं। ठीक, कुछ ऐसा एक एक मोटो ले लेंगे, उसके बाद वो काम कंप्लीट होगा, फिर उसके बाद वो ख़त्म हो सकती हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिन्हें अपन कंटिन्यू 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 करते रहते हैं। ठीक, ये समय अवधि के लिए होती हैं। ठीक, जैसे कौन सी है? नीति आयोग। ठीक, नीति आयोग कब कब बदला है? अभी आप इसका नीति आयोग का पहला नाम क्या था? ठीक, वर्तमान में इसका नाम क्या है? इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? ये हमें आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ठीक, चलिए नेक्स्ट देख लें। संवैधानिक आयोग कौन कौन से हैं? आठ आयोग हैं, चलो इन्हें देख लें। साथ ही इनके जो आर्टिकल हैं, कितने आर्टिकल, कौन से आर्टिकल में किसका वर्णन है वो देख लेते हैं। ठीक, भारतीय निर्वाचन आयोग, इसका आर्टिकल नंबर कितने? 324 में इसका वर्णन किया है। कहाँ? भारतीय संविधान में। ठीक, याद मेरे साथ ही रिपीट करते चलें। ठीक है, राज्य निर्वाचन आयोग का वर्णन कहाँ है, कौन से आर्टिकल में किया? आर्टिकल 243 के से लेकर 243 ए सॉरी जेड ए तक। ठीक, कौन सा? राज्य निर्वाचन आयोग का। चलिए नंबर तीन पे क्या है? लोक संघ लोक सेवा आयोग, इसका आर्टिकल कौन सा है? 315। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। ठीक, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, इसका भी कौन से में? 315 में। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्या है? नियंत्रण एवं महालेख परीक्षा, इसका आर्टिकल नंबर कौन सा? 148। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्या है? अनुसूचित जाति आयोग, इसका आर्टिकल कौन सा है? 338। ठीक, ये ये याद रखना, ठीक, क्योंकि ये तीनों है ना, एक आर्टिकल नंबर एक ही है बट इनका क्लासिफिकेशन किया गया है। ठीक, कौन सा अनुसूचित जाति हो गया? अनुसूचित जनजाति आयोग कौन सा है? आर्टिकल 338 ए। ठीक, एससी कौन सा था? 338, एसटी कौन सा है? 338 ए। और ओबीसी या पिछड़ा वर्ग आयोग आर्टिकल नंबर 338 बी। ठीक, ये आर्टिकल पूछे जाते हैं। हम्म, आप पिछले पेपर उठा के देख लें तो आर्टिकल पूछे गए हैं।
चलिए next question, sorry next next देखते हैं पॉइंट क्या है। सांविधिक आयोग, ये सांविधिक आयोग क्या है, जो जिनकी टोटल नंबर ऑफ सांविधिक आयोग कितने हैं, सात हैं, ठीक, जो हमें mppsc में पढ़ना है, ठीक है ना। चलिए, और जो mppsc के syllabus में दिए गए हैं, तो पहला देख लें कौन सा है, महिला आयोग। ये कब बनाया गया था, 1990 के एक्ट के थ्रू बनाया गया था, ठीक। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कौन से एक्ट के थ्रू बनाया गया, उन्नीस सौ तिरानवे एक्ट के थ्रू बनाया गया, ठीक। वहीं बाल संरक्षण आयोग एक्ट 2005 के थ्रू बनाया गया। सूचना आयोग 2005 में बनाया गया। सतर्कता आयोग एक्ट 2003 में बनाया गया, ठीक। राष्ट्रीय हरित अधिकरण एक्ट 2010 में, अब कुछ, कुछ सालों पहले ही आया था, लगभग 10-11 साल पहले ही आया था। खाद्य संरक्षण आयोग एक्ट 2013 में आया, ठीक। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। अब जो अपना मेन टॉपिक था ना उसके ऊपर आते हैं, ठीक। ये अपना मतलब एक सिनेरियो हो गया। इस जब भी आपको कोई सी भी यूनिट पढ़ना है पहले आप इसे देख लें, क्योंकि जब तक आप क्लासिफिकेशन करके नहीं पढ़ेंगे तब तक समझ में नहीं आएगा, ठीक। अपन ने संवैधानिक आयोगों को बांट लिया, सांविधिक आयोगों को बांट लिया, साथ ही एक जो अपना कार्यकारी निकाय था उसको भी बांट लिया, ठीक। तीनों की क्लास मतलब टेबल फॉर्म बना लें, जब आप नोट्स बनाएं टेबल फॉर्म बना लें या फिर ऐसे ही बना के करें, ठीक। चलिए नेक्स्ट देख लें। आप सीधा देख लेते हैं पॉइंट नंबर वन पे ही आ जाते हैं अपना भारतीय निर्वाचन आयोग, ठीक। भारतीय निर्वाचन आयोग, तो इसका आर्टिकल आपने देखा ही है, बताया था मैंने, संवैधानिक निकाय है, इसका संविधान में वर्णन किया गया। आर्टिकल नंबर दो सौ तीन सौ चौबीस है, ठीक। इसका परिचय देख लें। यह ये कैसी निकाय है, यह स्वतंत्र व निष्पक्ष निर्वाचन प्रणाली है। इसका उद्देश्य संविधान के भाग पंद्रह में अनुच्छेद दो तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस तक किया गया, ठीक। चलो पॉइंट देखते हैं, कहाँ क्वेश्चन क्या क्या कहाँ कहाँ बनेगा। क्वेश्चन बनेगा भारत के संविधान में भारतीय निर्वाचन आयोग का वर्णन किस भाग में किया गया है। क्वेश्चन बना तो आपको यहाँ दिख रहा है ना भाग पंद्रह में। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मेरा उसका उत्तर लिखें, ठीक है। हमारे भारतीय संविधान में कुल कितने भाग में विभाजित किया गया है, ठीक।
चलो नेक्स्ट, अच्छा थोड़ा इसके सामान्य जानकारी देख लें। सामान्य जानकारी क्या है, इसकी स्थापना कब हुई, किसकी, भारतीय निर्वाचन आयोग की, है ना, भारत का निर्वाचन आयोग की। चलिए स्थापना कब हुई, 15 जनवरी 1950 में। इसका मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली में। कहाँ, नई दिल्ली, ठीक। वर्तमान निर्वाचन आयुक्त कौन है, सुशील चंद्रा। कौन से नंबर के थे, ट्वेंटी फोर्थ नंबर के, है ना, चौबीसवें नंबर के, ठीक। अब इसमें कुछ फेरबदल हुए हैं, वो मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले बताऊंगा, ठीक, थोड़ी देर बाद बताता हूँ, क्योंकि इसमें अभी नया अपडेट भी आया है। भारत मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है, कौन थे, प्रथम सुकुमार सेन, ठीक ठीक। ये तो नॉर्मल जानकारी है, लेकिन ये वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है, प्रथम महिला निर्वाचन आयुक्त, है ना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक। बी एस रमा देवी कौन से नंबर की थी, नौवें नंबर की थी। प्रथम चुनाव कब हुए थे, उन्नीस सौ इक्यावन से, प्रथम चुनाव कब हुए, उन्नीस सौ इक्यावन या बावन में, है ना, इक्यावन से बावन चले, ठीक। चलिए अब थोड़ा वो मैंने आपको बताया था वर्तमान में कौन है, इनके बारे में थोड़ा सा देख लें। हाँ ये देख लें, ये अभी कुछ दिनों पहले ही नया अपडेट आया, देश के पच्चीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त होंगे राजीव कुमार, ठीक। कौन से नंबर के, पच्चीसवें नंबर के, है ना। इसमें देख लें, मौजूदा मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा का कार्यकाल चौदह मई को समाप्त हो रहा है। इसके बाद राजीव कुमार पंद्रह मई को अपना पदभार संभालेंगे, ठीक। इनके बारे में क्योंकि ये क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि अपने mppsc में हर बार चार से पाँच क्वेश्चन आयोग से आते ही रहते हैं, ठीक। तो आप इसको ध्यान से देख लें, है ना। ये क्या है, राजीव कुमार के बारे में जान लें थोड़ा सा। राजीव कुमार बिहार झारखंड के अंडर उन्नीस सौ चौरासी बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के एक अधिकारी थे और फरवरी 2020 में भारतीय प्रशासनिक सेवा से सेवानिवृत्त हुए हैं, ठीक। चलिए और भी आप नीचे जानकारी है और थोड़ा बहुत इनके बारे में पढ़ लें, ठीक। और अगर और जानकारी चाहिए इनके बारे में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, तो मैं आपको वहाँ आपका बताऊंगा क्या करना है, ठीक। चलिए इसके निर्वाचन आयोग के कार्य क्या होते हैं, प्रमुख कार्य तो देख लें। संसद, राज्य विधानमंडल, राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति का चुनाव कराना है, ठीक। ये क्या करवाते हैं, संसद के और विधानमंडलों के राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव करवाते हैं, ठीक है। साथ ही अभी कुछ दिनों बाद जुलाई में, लगभग 18 जुलाई के आसपास राष्ट्रपति चुनाव की वोटिंग होनी है, ठीक।
तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ कि राष्ट्रपति का चुनाव आर्टिकल नंबर कौन से से किया जाता है। ठीक है, भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। ठीक, चलिए, और एक एक चीज़ और बताइएगा कि राष्ट्रपति पद की जो अवधारणा थी हमने भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में किस देश से किस देश से अपनाई है। ठीक, चलिए अच्छा ये नोट और देख लें, नोट क्या है? भारतीय निर्वाचन आयोग क्या नहीं कराता है? यह पंचायत व नगर निकाय के चुनाव नहीं करवाता है। इस पॉइंट को ध्यान रखें। ठीक, तो कौन कराएगा? पंचायत और नगर निकाय के चुनाव कौन करवाएगा? राज्य निर्वाचन आयोग। ठीक, चलिए अब इसके बारे में थोड़ा ये और देख लें, परिसीमन आयोग, ये अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि परिसीमन आयोग के बारे में आप और डीप में पढ़ लें थोड़ा, क्योंकि अभी जो जम्मू कश्मीर का मैटर है वहाँ पे अभी भी सीटों का आवंटन नहीं हुआ। ठीक, लेकिन हाँ ये बता दिए कि लोकसभा की ये सीट आएगी, इतनी नंबर ऑफ़ सीट्स इतनी आएंगी, राज्यसभा की नंबर ऑफ़ सीट्स इतनी आएंगी, बट अभी तक जो सेक्टर मतलब एरिया बांटना थे वो अभी तक बांटे नहीं। तो आप इसे देख लें क्योंकि इसमें से क्वेश्चन बन सकता है। और परिसीमन आयोग एक परिसीमन आयोग ही सीटों वो एरिया का बंटवारा करता है, है ना। चलिए तो देख लें परिसीमन आयोग क्या है। लोकसभा व राज्य राज्य विधानसभा की सीटों का बंटवारा करता है। कौन से? दोनों के, लोकसभा और राज्य विधानसभा के। ठीक, व किन क्षेत्रों में आरक्षण देना है, किस किस पर नहीं देना है, ये उसका स्वयं का निर्णय है। कौन से क्षेत्र में आरक्षण देना है, कौन से क्षेत्र में आरक्षण नहीं देना है, वो स्वयं परिसीमन आयोग डिसाइड करेगा। ठीक, यह परिसीमन आयोग तय करता है। ठीक, तथा हम न्यायालय में नहीं नहीं ले जा सकते हैं। जो भी इसका निर्णय हुआ, किसका? परिसीमन आयोग का निर्णय हुआ, हम उसे न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते हैं। ठीक, क्योंकि ये ऐसा आयोग है, मतलब हाँ इसे चुनौती नहीं दे सकते, इसका मतलब स्वतंत्र निकाय है। कौन से? सिर्फ इस मैटर में, कौन से आरक्षण वाले में, हाँ जो भी वो डिसाइड कर देगा या जो भी सीटें या जो भी सेक्टर बांट देगा उसे कोई बदल नहीं सकता। ठीक, चाहे कितना भी वो कर लो, लेकिन हम उसे चुनौती नहीं दे सकते हैं। ठीक, नोट देख लें, नोट क्या लिखा है, अन्य मामलों में चुनाव के प्रति न्यायालय जा सकते हैं। ठीक, अन्य मामले कैसे? जैसे मान लो अगर कोई कैंडिडेट खड़ा हो गया, ठीक, इलेक्ट होके भी आ गया, तो हम उसके ऊपर चुनाव आयोग के ऊपर बस केस कर सकते हैं कि ये फुल, ये एक्स वाई नंबर का कैंडिडेट है, ये आपके यहाँ गलत तरीके से चुन के आ गया है। साथ ही आप इसे, इसमें इलेक्शन कमीशन की लापरवाही है, इस इलेक्शन कमीशन ने इसके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सही से वेरीफाई नहीं किए हैं, तो उसके लिए अपन उसमें चुनौती दे सकते हैं। शायद कोई एक पंजाब का या झारखंड का एक केस है, उस केस को भी आप लोग पढ़ लें, ठीक, क्योंकि वो इसी परिसीमन आयोग के ऊपर ही शायद केस था वो, ठीक, जहाँ तक मुझे मालूम है ना, पंजाब या झारखंड का है वो, ठीक। आप एक बार और देख लें, उसे क्रॉस चेक कर लें। चलिए नेक्स्ट देख लें, जो निर्वाचन आयोग की संरचना कैसे हुई है, कौन से आर्टिकल से हुई है, ठीक। आर्टिकल नंबर दो सौ चौबीस, सॉरी तीन सौ चौबीस है ना, इसकी जो, जो ढांचा बनाया गया निर्वाचन आयोग का, वो आर्टिकल नंबर 324 के तहत बनाया गया। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य आयुक्तों की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा, ठीक। क्वेश्चन एक यहाँ से भी बन सकता है। 1950 से उन्नीस सौ नवासी तक एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता था, मतलब भारत का जो इतने बड़े देश का एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता था, इतने कैसे मैनेज करता होगा, ठीक, आप वो <laughs> देख लें। फिर क्या हुआ, सन उन्नीस इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1988 को दो अन्य चुनाव आयुक्त आ गए तथा यह संयुक्त निर्वाचन आयोग बन गया, ठीक। अब देखिए कंट्रोवर्सी देखिए आप, है ना, अब कितने हो गए, तीन चुनाव आयुक्त हो गए, एक तो पहले से था, दो और आ गए, दो अन्य और आ गए, मतलब तीन हो गए। अब तीनों में ये प्रॉब्लम हो गई कि जो हेड ऑफ द लीडर कौन होगा, मतलब मुख्य कौन होगा, ठीक। ये चलता रहा चलता रहा, लेकिन 1990 में पुनः इसे एक सदस्य निकाय बना दिया, ठीक। जो 1990 की गवर्नमेंट थी उसने फिर से संशोधन किया, साथ ही उसे एक सदस्य का बना दिया कि नहीं अब एक ही चुनाव आयुक्त होगा। लेकिन उससे भी काम नहीं चला क्योंकि डे बाय डे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही थी, तो इसके तहत उसके चुनाव आयोग को मैनेज करना बहुत कठिन हो रहा था। तो क्या हुआ, सन उन्नीस सौ तिरानवे को इसे दोहरा दोबारा से संयुक्त कर दिया। साथ ही क्या किया, one plus two, one plus two मतलब एक मुख्य चुनाव आयुक्त होगा, साथ ही दो अन्य चुनाव आयुक्त होंगे। जो नंबर वन होगा वो मुख्य चुनाव आयुक्त होगा, उसके बाद जो दो होंगे उसके अंडर में काम करेंगे, ठीक है ना। हेड ऑफ द लीडर मुख्य चुनाव आयुक्त होगा, ठीक। तो इसे क्या बोला, वन प्लस टू की बॉडी बना दिया, मतलब टोटल नंबर ऑफ थ्री कितने हो गए, तीन है, है ना, जो आज तक है, अभी तक, मतलब वर्तमान में अभी तक वन प्लस टू की बॉडी है।
आयुक्तों की ना योग्यता ना आयु का संविधान में कोई वर्णन है। ये अच्छा पॉइंट है, ठीक। इसमें बहुत सारी कंट्रोवर्सी हैं, लेकिन फिर भी अपन लोगों ने इसका वो सॉल्व किया है, है ना, क्योंकि इसमें ऐसा किया गया है कि जो कुछ हैं उनके ना तो सैलरी का वर्णन किया गया, कितनी सैलरी देना है, उनकी पद पदावधि कितनी होगी, क्या योग्यता रखना है, है ना। तो इसके बारे में हमारे संविधान में कहीं भी ये जिक्र नहीं किया गया, लेकिन हाँ उसमें ये कह दिया कि निर्वाचन आयोग का एक अध्यक्ष होगा, ठीक। तो वो फिर सीधा अपनी गवर्नमेंट डिसाइड करेगी क्या करना है, कितना समय इनको, कितना इनका टेन्योर रखना है, कितनी सैलरी देना है, ठीक। वो उनके खुद के अपना एक्ट बनाएंगे, ठीक। वो, वो एक्ट बनाया भी थी 1991 में, है ना। चलो, मुख्य चुनाव आयुक्त देखिए अब, अच्छा लास्ट पॉइंट देख लीजिए कि लास्ट पॉइंट क्या कहला, मुख्य निर्वाचन आयुक्त आयोग का अध्यक्ष होगा, ठीक। जो अध्यक्ष होगा वो कौन होगा, मुख्य निर्वाचन आयुक्त होगा, ठीक। चलिए अब नेक्स्ट देख लें, नेक्स्ट क्या है। कुछ अन्य तथ्य हैं जो हाँ ये पूछे जा सकते हैं, हाँ इनकी मतलब ज़रूरत है, ज़्यादातर पूछे जाएंगे, है ना। देखिए मतदान दिवस कब मनाया जाता है, 25 जनवरी 2011 से प्रारंभ हुआ है इसका। क्या मतदाताओं को उनके मतदाताओं के वोट की अहमियत पता लगे, ठीक है, इसीलिए और मतदाताओं को जागरूक बनाने के लिए ये दिन दिवस मनाया जाता है। कौन सा, 25 जनवरी 2011, ठीक सही। 2021 की जो थीम थी मतदाताओं के लिए वो क्या बनाई गई थी, मतदाता बने सशक्त, सतर्क, सुरक्षित और जागरूक। ये 2021 की थीम थी, ठीक। 2022 की थीम अभी आई नहीं है, ठीक। चलिए आप देख लेना, है ना, जब आएगी तब देख लेना आप, और अपडेट रहें क्योंकि जो भी फेरबदल होगा तो देखते रहना आप, है ना, करंट से, क्योंकि वहाँ करंट में जोड़ा जाएगा, ठीक। अब E V M, E V M देख लें, क्योंकि ई वी एम आजकल कितना बहुत ज़्यादा मुद्दा बन रहा है ना ई वी एम का, तो ई वी एम को भी देख लें थोड़ा सा। ई वी एम का उपयोग सन उन्नीस सौ बयासी को केरल के पारू विधानसभा सीट पर हुआ है ना, कहाँ, केरल में हुआ, ठीक। अच्छा हाँ, यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है, केरल की साक्षरता दर क्या है, ये क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना, क्योंकि केरल अच्छा खासा पढ़े लिखे लोगों की जनसंख्या केरल में अधिक है। तो दो केरल की साक्षरता दर हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कितना है, ठीक। चलिए एक और देख लें, दो हज़ार दो दो हज़ार चार के लोकसभा चुनावों में ई वी एम के ए का प्रयोग किया गया था। सॉरी, यहाँ मतलब गड़बड़ हो गई है, थोड़ा देख लें, यहाँ कौन सा ई वी एम का ही उपयोग किया गया था ना, का वो अलग है, ठीक है। E V M, E V M machine का कौन से लोकसभा चुनाव के लिए ई वी एम का उपयोग किया गया। अच्छा, उसके बाद जो क्या हुआ, एक नया ट्रेंड और चला है ना वीवीपैट का। आपने कभी देखा हो वीवीपैट मतलब एक ऐसा बॉक्स टाइप का रहता है, उसमें जिस जिस भी कैंडिडेट को आप वोट देंगे तो उसमें क्या होता है, प्रिंट, तुरंत प्रिंट छपता है, देन उसके बाद स्लिप करते उसके विथ फोटो के साथ, है ना। तो ये वीवीपैट का अच्छा कॉन्सेप्ट आया है जिसमें जो काउंटिंग होती है ना, क्रॉस काउंटिंग हो जाती है, ठीक। एक तो बैलेट पेपर के थ्रू, मतलब वो पर्चियों के थ्रू भी हो जाती है, और डायरेक्ट अपन जो इलेक्ट्रॉनिक बोर्ड के थ्रू भी हो जाती है, ठीक। चलिए तो वीवीपैट का फुल फॉर्म देख लें, क्योंकि ये फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, है था voter verifiable paper audit trail, ठीक। और भी वीवीपैट के बारे में थोड़ा सा पढ़ लें, है ना, बट इतना ये ज़रूरी नहीं है, है ना। हाँ, ये दो पॉइंट ऊपर के ज़रूर हैं, ये 2021 वाला और ईवीएम वाला, ठीक। चलिए आचार संहिता देख लें। आचार संहिता क्या है, क्योंकि अभी कुछ दिनों बाद ये नगर निकाय के चुनाव होने वाले हैं, ठीक। तो आचार संहिता अभी लगने वाली होगी, ठीक। तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लें क्या है। इसका वर्णन ना संविधान में है ना ही संसद के किसी एक्ट में किया गया है। यह एक सभी राजनीतिक दलों का समझौता है, ठीक। ये बहुत बहुत अच्छा पॉइंट है, क्योंकि देखिए अगर सभी लोग इसका सब जब संविधान में वर्णन नहीं है तो जो डेमोक्रेसी है ना, तो वो उसमें अफवाह वो उस वो फैल जाएगा, है ना, बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा। क्योंकि कुछ दल जैसे सत्ता दल है तो सत्ता दल यही चाहेगा कि मैं ही मैं जीतूँ, है ना, और किसी को वही नहीं करने देगा, खुद ही वोट डालेगा, तो ठीक। आचार संहिता में मतलब बहुत जो प्रशासन होता है ना, बहुत सख्ती से आ जाता है। सारे जो पदाधिकारी होते हैं बड़े बड़े राजनीतिक दल वाले, उनकी जो शक्तियाँ होती हैं वो शक्ति विहीन टाइप के हो जाते हैं, लेकिन शक्ति विहीन नहीं होते, शक्ति विहीन जैसे हो जाते हैं, ठीक।
चलिए अच्छा है। और अगर आचार संहिता के बारे में और पढ़ना है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कर दें, मैं आपको लिए आचार संहिता के ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा। ठीक, अगर कोई भी गलती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर दें, मैं उसे सुधार, सुधारने की सुधारूंगा। साथ ही अगर आपको और कुछ भी पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स कर दें, है ना, तो मैं जिससे उसे आपको बताने की और कोशिश करूँगा। साथ ही मुझे ये भी बताएं कि मैं और क्या अच्छा कर सकता हूँ और आपको किन किन टॉपिक के बारे में वीडियो में मेरे से चाहिए तो मैं आप उन विषय पर ज़्यादा वीडियो बनाऊँ ताकि आपको सुविधा हो सके कोई भी एग्ज़ाम के लिए। ठीक, आप कोई से भी टॉपिक के ऊपर मुझे बता सकते हैं कि इसके ऊपर आप वीडियो बनाएं, साथ ही मैं उसके ऊपर बना सकता हूँ। ठीक, चलिए नेक्स्ट देख लें। Thank you, thank you for watching my video, है ना। लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें, साथ ही अपने दोस्तों को भी जोड़ें। ठीक, चलिए अब मेरा ये लेक्चर नंबर वन था एंड मेरा अब लेक्चर नंबर टू आएगा, वो कौन सा होगा, राज्य निर्वाचन आयोग। अपन ऐसे ही पूरे के पूरे आयोग ख़त्म कर देंगे। ठीक, ये अपना, ठीक, तो आप मेरा लेक्चर नंबर टू वॉच करें, साथ ही लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ठीक, थैंक यू।